हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? अच्छे हैं, अच्छे बने रहे। दोस्तों आज के स्पेशल वीडियो में हम बात कर रहे हैं आईपीएल कमबैक मुकाबलों के बारे में। दोस्तों ये मैच नंबर 52 और इस मैच में जबरदस्त फाइटिंग होने वाली है क्योंकि गुजरात टाइटन और आरसीबी के बीच मैच खेला जाएगा चिन्नास्वामी स्टेडियम में। दोस्तों अगर बात करें चिन्नास्वामी स्टेडियम की तो यहाँ पर आरसीबी इस बार बहुत खास प्रभाव नहीं डाल पाई है होम ग्राउंड होने के बाद ही। वही बात करें पिछले मुकाबले गुजरात टाइटन और आरसीबी के बीच जो मैच हुआ था दोस्तों, उस मैच में कमाल किया था आरसीबी ने और लगातार दो जीत के साथ बड़ी कॉन्फिडेंट होगी, दोनों ही टीमों को खतरनाक तरीके से हरा, चाहे हैदराबाद हो या गुजरात टाइटन, लगातार दो जीत हासिल किया। बात है तीसरी जीत की, वो भी गुजरात से ही, तो क्या यह सिलसिला बनेगा या यहीं पे विराम लगे। वही बात करें गुजरात टाइटन की दोस्तों, तो गुजरात टाइटन अपने दोनों ही मुकाबले हार चुका है, चाहे वो एक रन से हारा हो या आरसीबी से बुरी तरह से हारा हो, तो दोनों ही मुकाबले में हारने के बाद कमबैक, क्योंकि अगर यहाँ पर गुजरात टाइटन मैच हारती है तो वो क्वालिफाई के लिए लगभग उसकी उम्मीद है यहाँ से समाप्त है। चार मुकाबले बचे गुजरात टाइटन और चारों मुकाबले उसको जीतना जरूरी है दोस्तों। वही बात करें आरसीबी की, तो आरसीबी का तो यही कहना है कि हम तो डूबे सनम तुम्हें भी ले डूबेंगे, तो वही किस्सा है दोस्तों। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो नए पंटर होते हैं कि आपको कब एंट्री लेना है, कब आपको कैश आउट करना है, ये सारी डिटेल इस वीडियो में बताने वाले हैं। साथ में आपको ये भी बताने वाले हैं कि मैच क्यों जीतेगा और कौन जीतेगा, ये दोनों चीजें हमको आपको क्लियर बताएंगे। Playing 11 के बारे में डिस्कस करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि कौन से वो चार प्लेयर दोनों टीमों के होंगे जो इस मैच में प्रदर्शन करने वाले। पिच रिपोर्ट के अलावा भी बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जहां तक अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि प्रत्येक मैच की फ्री प्रेडिक्शन आपको और कहीं नहीं टेलीग्राम पे मिलती है, क्योंकि आईपीएल के अभी तक 50 मैचों में से लगभग 45 मैचेस एक्यूरेट पास दिए, चाहे लास्ट मुकाबला की बात करें या कोई भी मुकाबला है टेलीग्राम। दोस्तों अब बात कर लेते हैं चिन्नास्वामी की पिच रिपोर्ट की। चिन्नास्वामी की पिच रिपोर्ट के हिसाब से अगर बात करें तो इस साल इस पिच पर चार मुकाबले खेले जा चुके हैं। चार मुकाबलों के हिसाब से बात करें और पिछले साल के सात मुकाबलों के हिसाब से करें तो टोटल 11 मैच 2023 और 24 में खेले जा चुके हैं। 2024 की अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर चार बार में से दो बार फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम जीती और दो बार चेस करने वाली टीम है। अब अगर बात करें कि इस खास पिच पर हाईएस्ट स्कोर की, तो हाईएस्ट स्कोर हम सबको पता है कि हैदराबाद ने बनाया, तो वो भी आरसीबी के खिलाफ। अगर आरसीबी की बात करें दोस्तों तो इस पिच पर दो सौ सत्तासी रन का हाईएस्ट स्कोर बन चुका है। वही बात करें कि यहाँ पर दो सौ सत्तासी रन के हाईएस्ट स्कोर के बाद यहाँ पर लोवेस्ट स्कोर की बात करें कि इस पिच पर अगर बना है तो वो आरसीबी ने एक सौ तिरपन बना है। इस साल की बात कर रहा हूं दोस्तों, इस साल की बात करें और वही बात करें हाईएस्ट डिफेंड की कि कितना बड़ा स्कोर यहाँ पर डिफेंड किया, तो लखनऊ ने एक सौ इक्यासी रन यहाँ पर आरसीबी के खिलाफ डिफेंड किए। वही लोवेस्ट अगर पीछा करते हुए ज्यादातर रहा यहाँ पर कितने रन बने हैं तो दो सौ बासठ रन तक यहाँ पर टीमें आसानी से चेस कर रहा था आरसीबी ने, परंतु 25 रनों से हार गए थे। वही लखनऊ ने भी इनको मैच हरा दिया था 18 रनों से। तो ये कह सकते हैं कि ये पिच बैटिंग बॉलिंग बैटिंग के लिए कमाल की है, परंतु पिछली बार हैदराबाद से भी जबरदस्त भिड़त की थी वहां पर हैदराबाद की धरती पे आरसीबी ने। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं चिन्नास्वामी की, तो पिच हिसाब से यहाँ पर बॉलर के लिए कोई भी मदद नहीं है, सपाट पिच है, जो भी टीम बैटिंग करेगी वो तगड़ा स्कोर खड़ा करने की पूरी पूरे चांसेस है। ये इस चीज का अगर यहाँ बात है टॉस जीतेगी तो यहाँ पर टॉस के प्रेडिक्शन के हिसाब से देखा जाए कि टॉस जीतकर यहाँ पर कोई भी टीम आएगी तो वो पहले चेस करने जाती है, परंतु इस पिच पर देखा जाए तो अधिकतर वहां पर फर्स्ट बैटिंग का पावरफुल रहा है, क्योंकि वो बड़ा स्कोर खड़ा करती है और फिर जीतने की पूरी पूरी संभावना। दोस्तों अब हम बात कर रहे हैं स्पेशल टॉपिक के बारे में कि अब आप लोगों को ये बता दें कि बहुत सारे नए पंटर होते हैं कि उनको ये समझ में नहीं आता है कि कब आपको बैक करना है कब आपको ले करना है। तो ले क्या होता है, बैक क्या होता है। दोस्तों जो टीम को आप जिताना चाहते हैं वो उसका मतलब होता है बैक, और जो जिस चीज को आप हराना चाहते हैं उसको ले होता है। तो ये बहुत सिंपल सी बात है। अब अगर आप नए पंटर और यहाँ पर आप कुछ प्लस करना चाहते हैं तो इंपॉर्टेंट बात ये है दोस्तों कि आपको कब एंट्री लेना है। कि मान लीजिए डिसाइडेड आपको फर्स्ट टाइम है कि आप डिसाइड करेंगे कौन सी टीम जीतती है। मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि गुजरात टाइटन ये मैच आराम से जीत जाएगी और गुजरात टाइटन अगर ये मैच जीतने की है तो आपको ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में गुजरात टीम टीम अच्छा खेल रही तब आपको एंट्री लेना है, ऐसा नहीं। आरसीबी जब अच्छा खेलती है तब आपको आरसीबी गुजरात पे एंट्री लेना है। ये डिफरेंट है दोस्तों। जो टीम मैच के दौरान अच्छा खेलती है और हमें लगता है कि गुजरात यहाँ से कमबैक करेगी, ठीक है, तब आपको एंट्री लेना है। यानी कि समझे कि आरसीबी अगर पचास साठ पैसे के आसपास होती है तब आपको गुजरात को बैक करना है, और अगर आप चाहते हैं कि आरसीबी यहाँ से जीतेगी तो जब गुजरात अच्छा खेल रही है, गुजरात साठ से पचास पैसे होती है, तब आपको आरसीबी को बैक करना है। फिर भी कोई डाउट क्वेरी है और कोई समझ नहीं आ रहा है तो जल्दी से लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने हमारे टेलीग्राम चैनल का दिया है, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिए। एक्यूरेट मैच कब एंट्री लेना है, कब कैश आउट करना है, टोटल डिटेल बताती है, तो ये चीज आप वहां से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आरसीबी की Playing 11 का। दोस्तों आरसीबी ने पिछले दो मुकाबले में तो जो Playing 11 खिलाई है उससे लगता है कि अब टीम में जान आई है, परंतु फिर भी जो क्वेश्चन मार्क है उसके स्टार्टिंग के अलावा बात के मिडिल ऑर्डर बैट्समैन वो हमेशा बना रहा है। दोस्तों जानते हैं कि रोहित विराट कोहली, विराट कोहली के बाद तो आप डब्ल्यू सी डब्ल्यू सी फाफ के अलावा वहां पर ग्लेन मैक्सवेल और विल जैक्स, ये चार खिलाड़ी फिक्स है। और ग्लेन जिस तरह से विल जैक्स ने यहाँ पर पारी खेली थी उससे लगता है कि वो वापस से आरसीबी में जान आई है। अब उनके बाद रजत पाटीदार भी बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, और रजत पाटीदार, दिनेश कार्तिक और महिपाल लोमरोर, ये टीम बड़ी बैलेंस है बैटिंग के हिसाब से, परंतु वो करिश्मा अभी तक नहीं दिखाई दिया है जो इनकी ये खासियत। बॉलिंग अटैक पे बात करें तो इस बार मयंक डागर को भी लेके आए हैं, करण शर्मा को भी स्पिन में ही लेके आए हैं, और उनके साथ अगर मीडियम पेस की बात करें तो ये यहाँ पर यश दयाल को भी खिला रहे हैं और मोहम्मद सिराज को भी खिला रहे हैं। तो ये बहुत छोटा सा कॉम्बिनेशन है। इंपैक्ट प्लेयर में अगर जब बैटिंग बाद में बैटिंग करते हैं तो इनका बड़ा सिंपल सा लॉजिक है कि ये अनुज रावत को यहाँ पर मौका देते हैं, परंतु वो वाली चीज आरसीबी अभी तक दिखाई नहीं दी। तो ये सिंपल सी Playing 11 है दोस्तों कि यहाँ पे Playing 11 ये खेलने वाली है कि ये टीम इनकी Playing 11 का हिस्सा होने वाले हैं। वही बात करें यहाँ पर गुजरात की Playing 11 की, गुजरात की Playing 11 में वहां पर रिद्धिमान शाह, शुभम गिल, शुभम गिल के बाद साई सुदर्शन जो इम्पैक्ट प्लेयर बन के आते हैं। वहीं पे बॉलिंग में साई किशोर को भी ये खिलाते हैं, मैं डेविड मिलर को भी लेते हैं और यहाँ पर राहुल तेवतिया, राहुल तेवतिया के अलावा भी आप इस बार जो शाहरुख खान ने जो पिछली इनिंग खेली थी इससे थोड़ी सी जाए, नूर अहमद को भी ये मौका दे रहे हैं बॉलिंग में, और मोहित शर्मा जिसकी बॉलिंग की पूरी दीवानी थी दोस्तों, इस बार गुजरात के साथ कुछ भी अच्छा नहीं हुआ है। जैसे हार्दिक पांड्या गया है, मोहित शर्मा का जैसे नाम जो चल रहा था कि डेड ओवर स्पेशलिस्ट बॉलर अगर कोई है तो मोहित शर्मा है, तो मोहित शर्मा इस बार बहुत पीटे, चाहे उनको ऋषभ पंत ने पीटा हो या पिछले बार जैक्सन ने पीटा हो, बहुत तबीयत से इनकी धुलाई हुई है। और यहाँ पर अफगानिस्तान के वर्सेस भी ये ऑलराउंडर के तौर पर इनको खिलाया था हार्दिक पांड्या की जगह को रिप्लेस करने के लिए, परंतु वैसा कोई कारनामा अभी तक इन्होंने दिखाना है। तो बड़ी सीधी सी सिंपल सी इनकी Playing 11 नजर आती है और मुझे नहीं लगता कि कोई चेंजेस करेंगे Playing 11 में। परंतु अगर यहाँ पर बात करें दोस्तों कि यहाँ पर साई किशोर को स्पिनर के तौर पर भी स्पिन अच्छी है बॉलिंग, अगर दोनों टीम की कंपैरिजन करें तो यहाँ पर गुजरात की बॉलिंग बहुत अच्छी है, परंतु अब देखते हैं मैच में क्या होगा। वही बात करें दोस्तों यहाँ पर कि मैच विनिंग की, तो टॉस प्रेडिक्शन के हिसाब से बात करें तो टॉस इस बार गुजरात टाइटन जीतने वाला है और गुजरात टाइटन ये टॉस जीतकर पहले बैटिंग करेगा। वही बात करें मैच विच की, तो ये मैच 100% गुजरात टाइटन जीतेगा दोस्तों। फिर भी कोई डाउट क्यूरी होगा तो आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट किया जाएगा।